केबिनेट में मेरे सहयोगी स्री जी किशन डेडी जी मिनाक्षी लेखी जी अर्द्युन राम मेग्वाल जी लुव म्यूजियम के निर्देशक मैनुवर रबाते जी दुनिया के अलग-अलग देशों से आए अतिजी गण अन्य महानुभाव देवी और सहयोगी आप सभी को इंटरनेशनल म्यूजियम डे की बहुत-बहुत सुबकामना है आज यहां म्यूजियम बलके दिग्गत जुटे हुए है आज का यह अवसर इसलिए भी खास है क्योंकि भारत अपनी आजहादी के 75 वर्ष पूरे होने के लक्ष उपलक्ष में अम्रित महोत्सव मना रहा है इंटरनेशनल म्यूजियम एक्स्पो में भी इतिहास के अलग-अलग ध्याय आधुनिक टेक्निक से जुड़कर जीवन्त हो रहे हैं जब हम किसी म्यूजियम में जाते हैं तो ऐसा मैसूस होता है जैसे बीते हुए कल से उस दौर से हमारा परिचय हो रहा है हमारा साक्षातकार हो रहा है म्यूजियम में जो दिखता है वो तत्यों के आधार पर होता है प्रत्यक्ष होता है एविडेंस बेश होता है म्यूजियम में हमें एक और अतीच से प्रेणाय मिलती है तो दूसरी और बविश्य के प्रतिय अपने कर्तव्यों का बोध भी होता है आपकी जो थीम है सस्टेनेबिल्टी एंड वेल बिंग वो आज के विश्व की प्रत्विक्ताओं को हाइलाइट करती है और इस आयोजन को और ज्यादा प्रासंगिक बनाती है मुझे विश्वास है आपके प्रयास संग्रहालयों में युवा पीड़ी की रूची को और बढ़ाएंगे उन्हें हमारी धरोरों से परिचित कराएंगे मैं आप सभी का इन प्रयासों के लिए अभिनंदर करता हूँ यहाँ आने से पहले मुझे कुछ पल विज्यम में बताने का आउसर मिला हमें कही कारकमों में जाने का आउसर आता है सरकारी गेर सरकारी लेकिन मैं कह सकता हूँ कि मन पर प्रभाव पैदा करने वाला पूरा प्लानिंग उसका एक्जेकुशन और सरकार भी सुन्चाई के काम कर सकती है जिसके लिए बहुत गर्व होता है वैसी व्यवस्ता और मैं मानता हूँ कि आज का यह अउसर भारत के मुजियम की दुनिया में एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट लेकर के आएगा ऐसा मेरा पक्का विश्वास है साथियों गुलामी के सैंकडो वर्षों के लंबे कालखन ने भारत का एक नुक्षान ये भी किया कि हमारी लिखीत अलिखीत बहुत सारी धरोहर नश्ट कर दी गई कितनी ही पांडूली प्या कितने ही पुस्तका रहे गुलामी के कालखन में जला दिये गए तबाह कर दिये गए ये सिर्फ भारत का नुक्षान नहीं हुआ है ये पुरी दुनिया का पुरी मानवजात का नुक्षान हुआ है दुर्भाग्य से आजहादि के बाद अपनी धरोहरों को सवक्षित करने के जो प्रयास होने चाहिए थे वो उतने हो नहीं पाए लोगों में धरोहरों के प्रती जागुरुक्ता की कमी ने इक शती को और ज़्यादा बढ़ा दिया और इसलिए आजहादि के अमरित कालब है भारत ने जिन पंच प्राणों की गोशना की है उनमें प्रमूख है अपनी विरासत पर गर्व अमरित महोत्सों में हम भारत की धरोरों को सम्रक्षित करने के साथ ही नया कल्चल इंफ्रास्रक्चर भी बना रहे हैं देश के इन प्रयासों में स्वतंत्रता संग्राम का इत्यास भी है और हजारों वर्षों की सांस्कूरूतिक बिरासत भी है मुझे बताया गया है कि आपने इस आयोजन में लोकल और रूरल मुजियम पर विशेश महत्व दिया है भारत सरकार भी लोकल और रूरल मुजियम को समुरक्षित करने के लिए एक विशेश अभियान चला रही है हमारे हर राज्य, हर खेत्र और हर समाज के इतियास को समुरक्षित करने के प्रयास किये जा रहे हैं हम स्वाधिन्ता संग्राम में अपनी ट्राइबल कम्यूनिटी के योगदान को अमर बनाने के लिए दस विशेश मिज्यम्स भी बना रहे हैं मैं समझता हूँ कि पूरे विश्व में एक ऐसी अनूठी पहल है जिसमें ट्राइबल डाइवर्सिटी की इतनी व्यापक जलक दिखने वाली है नमक सत्यांगर के दोरान मात्मा गांदी जिस पत पर चले थे उस दांडी पत को भी समुरक्षित किया गया है जिस स्थान पर गांदी जी ने नमक कानून तोड़ा था वहाँ आज एक भव्य मेमोरियल बना हुआ है अज देश और दुनिया से लोग दांडी कुटी देखने गांदी नगर आते हैं हमारे संविधान के मुख्य सिल्पी बाबा साब आमबेड करका जहां महापरी निर्वान हुआ वो स्थान दस्वकों से बदहाल था हमारी सरकार ने इस स्थान को दिल्ली में पांच अलिपूर रोड को नेशनल मेमोरियल में परिवर्तित किया है बाबा साब के जीवन से जुड़े पंच तीर्थ महु में जहां उनका जन्म हुआ लंदन में जहां वो रहे नागपूर में जहां उन्होंने दिक्षाली मुंबई की चैत भुमी जहां उनकी समाधी है ऐसे स्थानों का भी विकास किया जा रहा है भारत की पांसो असी से जादा रियासतों को जोडने वाले सरदार साब की गगन चुम्बी प्रतिमा स्टेची अफ यूनिटी आज देश का गवरो बनी हुई है स्टेची अफ यूनिटी के भीतर भी एक मुजियम बना हुआ है चाहे पंजाब में जलियावाला बाग हो गुजरात में गोविन गुरुजी का स्मारक हो यूपी के वारानसी में मान महल मुजियम हो गोवा में मुजियम अप क्रिश्चन आठ हो ऐसे अनेक स्थानों को समुरक्षित किया गया है मुजियम से जुड़ा एक और अनूठा प्रयाद भारत में हुआ है हमने राजधानी दिल्ली में देश के सभी पूर्व प्रधान मंत्रियों की यात्रा और ये गुदान को समर्वित पीएम मुजियम बनाया है आज पूरे देश से लोग आकर पीएम मुजियम में आज़ादी के बाद की भारत की विकास यात्रा के साक्षी बन रहे है मैं यहां आए अपने अतितियों से विशेस्त आगर करूँगा कि एक बार इस मुजियम को भी अवश्य देखे साथियों जब कोई देश अपनी विरास्त को सहेजना शुरू कर देता है तो उसका एक और पक्ष उभर कर सामने आता है यह पक्ष है दूसरे देशों के साथ सम्मंदों में आत्मियता जैसे कि भगवान भुद्ध के महापरिनिर्वान के बाद भारत ने उनके पवित्र अवशेसों को पीडी दर पीडी समरक्षित किया है और आज वो पवित्र अवशेस भारती नहीं दुनिया के करोणों बवद्ध अनुएयों को एक साथ जोड रहे हैं अभी पिछले वर्थ ही हमने बुद्ध पुर्णिमा के अवसर पर चार पवित्र अवसेसों को मंगोलिया भेजा था वो अवसर पूरे मंगोलिया के लिए आस्था का एक महापर्व बन गया था बुद्ध के जो रेलिक्स हमारे प्रणोसी देश स्रिलिंका में है बुद्ध पुर्णिमा के अवसर पर उन्हें भी यहां कुशिनगर लाया गया था ऐसे ही गोवा में सेंट क्वीन केटेवान के पवित्र अवसेसों की दरोहर भी भारत के पास समरक्षित है मुझे आध है जब हमने सेंट क्वीन केटेवान के रेलिक्स को जॉर्जिया भेजा था तो वहां कैसे राष्ट्रिय परवका माहुल बन गया था उस दिन जॉर्जिया ने अनेकों नागरी को वहां के सड़कों पर एक बड़ा मिले जसा महवल हो गया था उमर पड़े थे यानि हमारी विरासत बैश्विक एकता वर्ल यूनिटी का भी सुत्रधार बनती है और इसलिए इस विरासत को संजाने वाले हमारे मुजियम्स की भूमी का भी और ज्यादा बढ़ जाती है साथियों जजम परिवार में साधनों को आने वाले कल के लिए जोड़ते हैं वैसे ही हमें पूरी पृत्वी को एक परिवार मानकर अपने संसाधनों को बचाना है मेरा सुझाव है कि हमारे मुजियम्स इन वैस्विक प्रयासों में एक्टिव पार्टिसिपर्स बढ़े है हमारी धर्ती ने बीती सद्यों में कई प्राकृतिक आपदाय जेली है इनकी स्मुर्तियां और निशानिया आज भी मौझूद है हमें जादा से जादा मुजियम इन निशानियों की इन से जुड़ी तश्वीरों की गैलेरी के दिश्या में सोचना चाहिए हम अलग-अलग समय में धर्ती की बदलती तश्वीर का चित्रन भी कर सकते है इससे आन परण के प्रती जागरूपता बढ़ेगी मुझे बताया गया है कि इस एक्स्पो में गैस्ट्रोनोमिक एक्स्पिरियंस के लिए भी स्पेस बनाया गया है यहां आयुर्वेद और मिलेट्स श्री अन्न पर आथारित विंजनों का अनुभवी लोगों को मिलेगा भारत के प्रयासों से आयुर्वेद और मिलेट्स श्री अन्न दोनों ही इन दिनों एक ग्लोबेल मुविमेंट बन चुके हैं हम श्री अन्न और अलग-अलग बनस्पत्यों के हजारा वर्ष की आत्रा के आधार पर भी नए मुझेम बना सकते हैं इस तरह के प्रयास इस नॉलेज सि साथियों इन सभी प्रयासों में हमें सफलता तभी मिलेगी जब हम अयतिहासिक वस्तुओं के समुरक्षन को देश का स्वभाव बनाए अब सवाल ये कि अपनी धरोरों का समुरक्षन देश के सामान्य नागरी को स्वभाव बनेगा कैसे मैं छोटा सा उदान देता हूँ क्यों न भारत में हर परिवार अपने घर में अपना एक पारिवारी संग्राल बनाए गर के ही लोगों के विशे में अपने ही परिवार की जानकारिया इसमें घर की घर के बुजूर्गों की पुरानी और कुछ खास चीजें रखी जा सकती हैं आज आप जो एक पेपर लिखते हैं वो आपको सामाने लगता है लेकिन आपकी लेखने में वही कागज का टुकणा तीन चार पीडी के बाद एक इमोशनल प्रपर्टी बन जाएगा ऐसे ही हमारे स्कूलों को भी हमारे भिन भिन संस्तानों और संग्रणों को भी अपने अपने मुजियम जुरूर बनाने चाहिए देखिए का इसे कितनी बड़ी और अइतियासिक पुंजी देश के विविन शहर है वो भी अपने हां सीटी मुजियम जैसे प्रकलकुपों को आधुनिक स्वरूप में तयार कर सकते हैं इसमें उन शहरों से जुड़ी अहतियासिक बस्तुए रख सकते हैं विविन पंथों में जो रिकॉर्ड रखने की पुरानी प्रंपर हम देखत करेगी कि साथियों मुझे खूशी है कि मुजियम आज युवाओं के लिए सिर्फ एक विजिटिंग प्लेस ही नहीं बलकि एक केरियर ऑप्शन भी बन रहे हैं लेकिन मैं चाहूंगा कि हम अपने युवाओं को केवल मुजियम वरकर्स के दुरस्ति से ना देखें हिस्ट और आर्किटेक्ट्चर जैसे विश्वयों से जुड़े युवाओं ग्लोबल कल्ट्रल एक्षेंज के मिडियम बन सकते हैं यह युवाओं दूसरे देशों के में जा सकते हैं वहां के युवाओं से दुनिया के अलग कल्चर के बारे में सीख सकते हैं भारत के कल्चर के उन्हें बता सकते हैं इनका अनुभव और अतीद से जुड़ाव अपने देश की विरासत के समरक्षन के लिए बहुती प्रभावी सिद्ध होगा साथियों आज जब हम साजी विरासत की बात कर रहे हैं तो मैं एक साजी चुनोती का भी जिक्र करना चाहता हूं यह चुनोती हैं कलाकृतियों की तसकरी और एप्रोप्रियेशन बारत जैसे प्राचिन संस्कृति वाले देश सेक्ड़ों वर्स से इसे जूज रहे हैं आजाति के पहले और आजाति के बाद भी हमारे देश से अनेको कलाकृतिया अनधिकल तरीके से भार ले जाई गई हमें इस तरह के अपरात को रोकने के लिए मिलकर काम करना होगा मुझे खुशी है कि आज दुनिया भर में भारत की बढ़ती साख के बीच अब विविन देश भारत को उसकी धरोहर लोटाने लगे हैं बनारत से चोरी हुई माँ अन्पुर्णा की मुर्ती हो गुजरात से चोरी हुई महिसासुर मर्दिनी की प्रतिमा हो चोल सामराज्य के दोरान निर्मित नटराज की प्रतिमाएं हो गुरुगोविन सीजी के नाम से सुसोवित तलवार हो पिछले नव साल में ही करीब दो सो चालीस प्राचीन कलाकृतियों को भारत वापिस लाया गया है जबकि उसके पहले कई दसोंकों तक यह संख्या बीस भी नहीं पहुँची थी इन नव वर्सों में भारत से सांथकृति कलाकृतियों की तसकरी भी काफी कम हुई है मेरा दुनिया भर के कलापार्खियों से आगर है विशेशकर मुजियम से जुड़े लोगों से अपीर है कि इस खेत्र में सहयोग को और बढ़ाएं किसी भी देश के किसी भी मुजियम में कोई ऐसी कलाकृति नहीं हो जो अनएथिकल तरीके से वहाँ पहुँची हो हमें सभी मुजियम के लिए इसे एक मोरल कमिट्मेंट बनाना चाहिए चाहतियो मुझे भी स्वास है हम अतीज से जुड़े रहकर बविश के लिए नए आइडियाज पर इसी तरह काम करते रहेंगे हम विरासत को सहजेंगे भी और नई विरासत का निर्मान भी करेंगे इसी कामना के साथ आप सभी का रजय से बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं